इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको बताने वाला हूँ कि सेफ पाल का आप अपना वॉलेट के इस तरीके से रीकवर कर सकते हैं देखो रीकवर आपको क्यों जरूरत पड़ी रीकवर करने की पहला तो आपका या तो आपने मोबाईल चेंज किया है यानि कि पुराने मोबाईल से नए मोबाईल पे गया है नई से पुराने पे या फिर आपने रीसेट किया या फिर गलती से अनिस्टॉल कर दिया है तीन चारी यह कंडिशन हो सकती है सबसे पहले तो आप एक Gen 1 यानि कि जो ओरिजिनल वाला सेफ पाल का wallet है सिंपली वो ही आप डाउनलोड करें क्योंकि recently मैंने सेफ पाल का tweet देखा था उस पे एक तो फरजी टेलिग्राम चल रहा है सिंपली और एक फरजी application चल रहा है तो आप भी aware रहें सिंपली वो मैं आपको एक बार tweet दिखा देता हूँ फिर आगे हम बात करेंगे सो जैसे कि महाँ आप लोगों को बता रहा था तो यह देख लीजिए सेफ पाल का यहाँ पर retweet है सिंपली और यह original सेफ पाल का retweet है ठीक है तो यहाँ पर आप भी aware रहें इन सब चीजों से प्लस इनोंने एक और किया था तो यह आप देख सकते हैं कि फरजी कौन सा है रियल कौन सा है तो देखो यहाँ पर जो fake वाला है उसमें न सेफ पाल wallet लिखा हुआ है और नीचे अगर जहान से देखोगे तो सेफ पाल wallet pro लि लिखा हुआ है लेकिन मेरे पास क्या है कि iPhone है तो iPhone में थोड़ा सा different है मैं आपको बता देता हूँ मैं क्या करूँगा कि इनकी website का link आपको देदूँगा तो आप सिंपली इनकी जो website है उसपे से डाउनलोड करेंगे तो ज्यादा बेटर रहेगा ठीक है मैं आप अपने इ मुझे नहीं पता कि उसका क्या सीन है बट मैं जो ओरिजिनल जो जैन्वन है ना गाइस वो आपको लिंक दे दूँगा तो ऐसा गलती मत करना कि भाई सब फेंग की डाउनलोड कर लो सबसे पहले क्या करना है ओपन करने सबसे पहला प्रोसेस तो ओपन करना है हमारा क्या है कि software wallet है यहां कि हमारे पास कोई machine नहीं है मतलब हमारे पास simply एक digital wallet था अपना ठीक है तो उसी को recover करेंगे हमें क्या करना है software wallet पे tap करना है मैं simply यहां पे access guide on कर लेता हूँ बहुत message आता है बहुत disturb होता है तो यहां पे क्या है कि create wallet और यहां पे import wallet लिखा हुआ है अब दिखो create wallet हम उस condition में करते है जब हमांको नया wallet बनाना होता है यह आपको नया wallet बनाना होता है यह मुझे तो मैं tap करता नहीं तो आप tap करते जो भी है that's it अगर यहां तक वीडियो अच्छा लगा है तो यार make sure like करो यार ठीक है like नहीं करते हो comment करके बदाना वीडियो कैसे लगा import करेंगे हम import क्यों करेंगे क्योंकि हम अपना account यहां पे re-login कर रहे है ठीक है तो यहां पे मैं क्या करूंगा import पे click किया अगर आपकी इतने सारे नीचे option नहीं आ रहे ना guys तो आप यहां पे import पे एक बर click कर ले ना अब यहां पे भी काफी confusion है कि यार simply हम यहां पे क्या करें जो neemonic की है वो करें या फिर private की या जो भी है अगर वेगरा जो भी है तो हमें क्या करना है हमारे पास क्या थी अगर आपने screen shoot लिया होगा ना तो आपके पास लिखा होगा कुछ इस तरीके से की neemonic की या फिर लिखा होगा past phrase या कुछ भी लिखा होगा phrase भी लिखा हो सकता है तो हमारे पास क्या है नी मॉनिक की phrase है जिनको हम 12 digits का बोलते हैं ठीक है तो first वाला जो option है आपका कि हमें जो neemonic की वाला phrase वाला है वो ही आपको select करना है उस condition में आपको password बनाना है यह नहीं कि आप किसी के साथ भी शेयर ना करें अधर्वाइस फिर आपको प्रोब्लम हो सकती है इस चीज का ध्यान रखे मैं यहां कंफरम पी क्लिक करूँगा अब यहां पर मुझे बोला जा रहा है कि भाई साब आपके की हैं बारा या पंदरा या अठारा देखो अगर आपने की में कुछ छेड़ा चाड़ी की थी जैसे हम नए अकाउंट बनाते हैं तो हम अपनी साब से कस्टमाइज कर सकते हैं जो कि मुझे बात अच्छी लगती है आपको लगता है कि यार नहीं बारा की मेरे लिए सेफ नहीं है तो आप क्या कर सकते हैं पंदरा कर सकते हैं अब आप सब्सक्राइब के एक कि सब्सक्राइब नियुक्त करा ईएक कि कि अपने डिटल वह दो जाने नियुक्त और्लेटिक हो डिखे लिको देगा कि देगा कि अपनी डिटल यहाई इस स्केन वाले लोगों पर क्लिक करके बट मैंने सब कुछ देख लिएगी मेरी सारी चीजे ठीक है मैंने अपना नाम भी डाल दिया है अब मुझे क्या करना है इंपोर्ट वॉलेट पर क्लिक करना है जस्ट मुझे एक बड़ टैब करना था बस ठीक है आपके पास जो भी होल्डिंग होगी ना वो ओटोमेटिकली आपको दिखाए देगी जैसे मेरे पास यहां बीन भी आ गया अब आप ऐसे टैंशन ना करेंगे आपके पास होल्डिंग थी लेकिन वो साला वोलेट में दिखा रहा है जीरो जीरो तो डरने का नहीं है इस प्लस देखो सर्च के बाद वी प्लस का निसान नीचे एड था ना यहां देखो एड़ भी लिखा है नीचे एडबल डी इस पे क्लिक करेंगे आपका जो भी कोईन का होल्डिंग था सिंपले आप उसको जैसे सर्च करेंगे I hope कि वीडियो आपको अच्छा लगा होगा आपकी help वी होगी इस वीडियो से तो आप इस वीडियो को like करे comment करके बताए कि आपको अगर कोई problem है तो आप मुझे simply telegram पे message कर सकते हैं फिर instagram पे कर सकते हैं और official जितने भी मेरे social handle से वीडियो के description में आपको मिल जाएंगे मैं मिलूँगा ऐसा ही एक और interesting वीडियों तब तक के लिए जैहिन वन्दे मादरम अस्ते रहिए मुस्कुराते रहिए